नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे लैक्टागार्ड 1500 इंजेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये इंजेक्शन के बारे में डिटेल में और जानेंगे उसके बारे में कि ये जो इंजेक्शन है वो कौन सी बीमारी वगैरह में यूज होता है, कैसे आप उसका सही उपयोग कर सकते हैं और डिटेल में सीखेंगे बहुत सारे अलग अलग पॉइंट्स को, जैसे कि सबसे पहले कवर करेंगे कि उसका बेसिक यूज वगैरह क्या है वो मेडिसिन का, उसका मैन्युफैक्चर कौन है, यूज वगैरह क्या है, डोज की डिटेल में स्टडी हम करेंगे, प्राइस वगैरह उसकी क्या रहती है, फिर वर्किंग और मैकेनिज्म क्या रहेंगी ये दवा की, फिर उसके साइड इफेक्ट्स क्या डेवलप हो सकते हैं, फिर वार्निंग्स क्या रहेगी ये मेडिकेशन को यूज़ करने का। Because जब हम डिटेल में सीखते हैं तो ये समझना जरूरत है कि ये मेडिकेशन कब लेनी होती है और कब नहीं लेनी है। प्रेगनेंसी कैटेगरी उसकी जानना जरूरी है, तो उससे पता चलता है कि प्रेगनेंसी में यूज़ करे या ना करे। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के बारे में समझेंगे और ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस का भी समझना यहाँ पे काफ़ी जरूरी है। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं लैक्टागार्ड 1500 इंजेक्शन के बारे में। तो ये जो है वो ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक कहते हैं, और एंटीबायोटिक के अंदर भी ये जो है वो दो एंटीबायोटिक का कॉम्बिनेशन है। पहला जो मेडिकेशन है वो है सिफोपेराजोन है कि जो 1000 मिलीग्राम जितना ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट है, और दूसरा जो मेडिकेशन है वो है सुलबैक्टम कि जो 500 मिलीग्राम जितना ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट होता है। तो लैक्टागार्ड जो है उसका ब्रांड नेम है। तो अब उसके लेबल की हम अच्छे से स्टडी करते हैं। तो लेबल में आप सबसे पहले यहाँ पे मेडिसिन का ब्रांड नेम अच्छे से देख सकते हैं कि हिंदी में भी लिखा हुआ है लैक्टागार्ड 1500। और ये 1500 लिखने के पीछे का रीज़न ये है कि मेडिसिन के अंदर 500 मिलीग्राम जितना सुलबैक्टम है और 1000 मिलीग्राम जितना है सीफोपेराजोन है, तो दोनों का आप टोटल करोगे तो वो आएगा 1500 जितना। तो इसी के कारण ये 1500 पीछे लिखा है और लैक्टागार्ड को जो है वो कंपनी ने ब्रांड नेम दिया हुआ है। फिर दोनों तरीके से ये यूज़ किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो आईवी और आईएम दोनों तरीके से ये इंजेक्शन को यूज़ किया जा सकता है। तो यहाँ पे आप देखो तो इस तरह से पाउडर दिया जाता है कि जब भी आप ये परचेस करते हैं तो इस तरह से पैकिंग के अंदर आपको पाउडर मिलता है वायल के अंदर, और साथ में ये स्टराइल वाटर फॉर इंजेक्शन दिया गया होता है कि जो एटलीस्ट 20 एम एल जितना होता है, because जब ये आप इंजेक्शन तैयार करते हैं तो वो 20 एम एल का इंजेक्शन जो है वो ये तैयार होता है।
फिर सीफोपेराजोन के बारे में आप यहाँ पे अच्छे से समझो तो सीफोपेराजिन जो है वो एक थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन क्लास का एंटीबायोटिक है कि जिसको हम बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स भी कहते हैं। और ये जो मेडिकेशन है वो पेरेंटल इफेक्टिव है, इसलिए इसका इंजेक्शन फॉर्म में ये दवाई अवेलेबल होती है। और एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, वो आपको खास ध्यान रखना है। और बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये मेडिकेशन जो है वो ठीक करती है। और उसके साथ जो कॉम्बिनेशन में है वो है सुलबैक्टम है कि जो एक बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर मेडिकेशन है। Because इसको मिक्स करना क्यों जरूरी है, तो जो हमारे सेफालोस्पोरिन क्लास के जो मेडिकेशन है उसका स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय हो जाता है बैक्टीरिया के कारण प्रोड्यूस होने वाले एंजाइम का, कि जिसका नाम है बीटा लैक्टामेज एंजाइम। तो ये एंजाइम क्या करता है, हमारी जो ड्रग है उसके स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, कि जिससे क्या होता है कि जब भी आप ये मेडिकेशन लेते हैं तो उसकी इफेक्ट नहीं मिलती, तो वो प्रॉब्लम ना हो। और ये जो बीटा लैक्टामेज एंजाइम होता है उसको इनहिबिट करने के लिए कॉम्बिनेशन में सुलबैक्टम जो है वो मिक्स किया जाता है। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, तो जो एंजाइम प्रोड्यूस होता है बैक्टीरिया के द्वारा उसी को डिस्ट्रॉय कर देती है कि जिसका नाम है बीटा लैक्टामेज एंजाइम, और जिससे जो मेडिकेशन का जो डिग्रेडेशन जो होता है या फिर मेडिसिन इनइफेक्टिव हो जाती है उसको प्रिवेंट करता है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो आईपीसीए लेबोरेटरीज जो उसके मैन्युफैक्चर की जो एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी की जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो मुंबई में है। और ये जो कंपनी है वो 150 से भी ज़्यादा बहुत सारे अलग अलग फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस को जो है वो डिज़ाइन करती है। अब जानना जरूरी है कि ये आईपीसीए जो है उसका फुल फॉर्म क्या होगा। तो यहाँ पे आप देखो कि आईपीसीए का जो फुल फॉर्म होता है तो I for होता है Indian, P for pharmaceutical, C for combine और ए फॉर एसोसिएशन होगा। तो इस तरह से पूरा उसका फुल फॉर्म होता है आईपीसीए। और इसका जो स्टार्टिंग हुआ था कंपनी का 19 अक्टूबर 1949 से ये मेडि जो है कंपनी एस्टैब्लिश है। अब बात करते हैं ये मेडिकेशन के यूज़ के बारे में। तो सबसे पहले ये जो है वो जो साइनस में जो इन्फेक्शन होते हैं उसमें समझे कि ओरल एंटीबायोटिक्स आपने यूज़ कर ली, फिर आप ठीक नहीं हो रहा, तो फिर ऑप्शन रहता है कि आप पेरेंटरली यूज़ करो। तो लैक्टागार्ड इंजेक्शन जो है वो पेशेंट लगवा सकता है अगर अगर उसको साइनसाइटिस का प्रॉब्लम है। उसी तरह से सेकंड जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज या फिर इन्फेक्शंस वगैरह होते हैं, जैसे कि जेनाइटल हर्पीस वगैरह हुए हैं, गोनोरिया की कंडीशन है, एच I V AIDS condition है, एच पी वी है, प्यूबिक लाइस है, सिफिलिस की कंडीशन है, ट्राइकोमोनियासिस की कंडीशन है या फिर गोनोरिया जैसी कंडीशन है, तो उसको ठीक करने के लिए ये इंजेक्शन जो है वो लगाया जा सकता है। तीसरा कंडीशन हम देखें तो जो पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज जो है उसके इलाज में भी ये एंटीबायोटिक जो है वो यूज कर सकते हैं।
चौथा हम देखें तो जो ईयर इन्फेक्शन है कि कान में समझे किस तरह से इन्फेक्शन हुआ है और वहाँ पे जो है वो काफ़ी ज़्यादा पस बन रही है और वो पस जो है वो आपके कान में से बाहर भी आ रही है, तो ये इन्फेक्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फैल जाता है। तो उसको आगे फैलने से रोकने के लिए और साथों साथ बीमारी को ठीक करने के लिए भी लैक्टागार्ड इंजेक्शन को जो है वो यूज़ किया जाए कि वो क्या करेगा, जो पस बन रही है वो धीरे धीरे कम कर देगी और जिससे जो ईयर में जो इन्फेक्शन हुआ है आपका वो ठीक हो जाएगा। पांचवा यूज़ देखें तो टूथ इन्फेक्शन में भी ये मेडिकेशन को यूज़ की जा सकती है कि आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन हुआ है आपके डेंटल कैविटीज़ के अंदर और वो टैबलेट्स वगैरह से ठीक नहीं हो रहा, तो आईवी का ये ऑप्शन रहता है या फिर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन भी पेशेंट उसका लगवा सकता है। फिर जो स्ट्रेप थ्रोट की कंडीशन होती है या फिर सोर थ्रोट, जिसको हम एक टाइप का थ्रोट इन्फेक्शन कहते हैं कि गले में सूजन आ जाती है। फिर जो हमारी स्वर पेटी होती है, मतलब कि जिसको वॉइस बॉक्स हम कहते हैं, वहाँ पे जो है वो सूजन आ जाएगी, जिसके कारण आपको बोलने में भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है या फिर किसी चीज़ को निगलने में भी प्रॉब्लम होती है, स्वेलो करने में प्रॉब्लम होता है, तो उस वक्त ये एंटीबायोटिक जो है वो यूज़ की जाती है, जिससे सोर थ्रोट या फिर जो स्ट्रेप थ्रोट के जो सिम्टम्स होते हैं वो जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल में हो और ये बीमारी आपकी ठीक हो जाए। सातवां जो स्किन में इन्फेक्शंस होते हैं, किस तरह से आप देख रहे हैं कि स्किन के अलग अलग लेयर्स में इन्फेक्शन होता है, वहाँ पे पस बनने लगती है, बैक्टीरिया की ग्रो होने लगती है, तो उस वक्त ये एंटीबायोटिक यूज़ की जा सकती है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, कि जिसको हम बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शन कहते हैं। आठवीं कंडीशन हम देखें तो जितने भी अलग अलग टाइप के रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन है तो उसमें यह मेडिकेशन को यूज़ की जा सकती है कि मानो किसी को न्यूमोनिया हुआ है, लंग्स में इन्फेक्शन हुआ है या फिर चेस्ट में जो है वो आपका इन्फेक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है बैक्टीरिया के कारण, बलगम काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो उस वक्त ये एंटीबायोटिक को जो है वो यूज़ की जा सकती है। फिर जो टाइफाइड फीवर है या फिर जिसको हम एंटेरिक फीवर कहते हैं, जो टाइफाइड का जो बुखार होता है कि जो साल्मोनेला टाइफी नाम के बैक्टीरिया के संक्रमण से होता है, तो उसमें भी ये आईवी ट्रीटमेंट के अंदर लैक्टागार्ड इंजेक्शन को जो है वो लगाया जा सकता है। फिर जितने भी अलग अलग टाइप के यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है, जैसे कि मान लो आपके किडनीज के अंदर इन्फेक्शन हुआ है, यूरेटर में इन्फेक्शन है, ब्लेडर में है, यूरेथ्रा में है और वहाँ पे सूजन आ गई है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं, मतलब कि आपको पेशाब करते वक्त भी जलन हो रही है, वहाँ पे सूजन है, दर्द रहता है, तो उसको ठीक करने के लिए भी ये इंजेक्शन को लगाया जा सकता है। फिर जो बोन्स और जॉइंट में जो इन्फेक्शन होते हैं, कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो हमारा नी जॉइंट है तो उसमें बैक्टीरिया के कारण स्पेशली ये जो जॉइंट्स का जो मेन एरिया होता है वहाँ पे इन्फेक्शन होता है और वहाँ पे सूजन आ जाती है और आपको काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, तो उसको ठीक करने के लिए भी ये हम यूज़ कर सकते हैं। फिर जो एब्डोमिनल इन्फेक्शन, कि आपके स्टमक के रीजन के अंदर या फिर आपके इंटेस्टाइन्स में इन्फेक्शन हुआ है कि जिसको हम इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शंस कहते हैं, तो उसको भी ठीक करने के लिए ये इंजेक्शन को लगाया जा सकता है। फिर जो मेनिंजियल इन्फेक्शन जो होता है कि स्पेशली जो मेनिंजिस होते हैं हमारे ब्रेन के अंदर कि जिसको हम मेनिंजाइटिस कहते हैं, वहाँ पे क्या होता है कि सूजन आ जाती है। तो आप देखो कि वहाँ यहाँ पे जो ब्रेन के लेयर्स है तो इस तरह से नॉर्मल कंडीशन में आप देखो तो कोई भी वहाँ पे सूजन वगैरह नहीं होती, पर जब बैक्टीरिया के इन्फेक्शन होता है तो वहाँ पे इस तरह से जो है वो सूजन हो जाती है। तो ये प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए भी ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। फिर जो ब्लड में इन्फेक्शन होता है, यहाँ पे आप देखो ये जो ब्लड होता है कि जिसको नेक्रोसिस हो जाती है हमारे फिंगर्स के अंदर और बैक्टीरिया जो है वो ग्रो होने लगते हैं हमारे ब्लड के अंदर, तो ऐसे कंडीशन को सेप्सिस कहा जाता है मेडिकल टर्म्स के अंदर, या फिर सेप्टिसेमिया भी हम कहते हैं। तो उसमें भी हम ये इंजेक्शन को जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारे उसके यूज़ है, नंबर ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये मेडिकेशन जो है वो ठीक करता है। अब बात करते हैं उसके डोज की। तो इसका जो आइडियल डोज जो होता है वो रहता है एक से लेकर तीन ग्राम जितना होता है कि आईएम या फिर आईवी दोनों से आप लगा सकते हैं, मतलब कि मसल्स में भी उसका इंजेक्शन लगाया जा सकता है, आईवी में भी लगाया जा सकता है। और ये डोज रहेगा हर बारह घंटे में, मतलब कि एक से लेकर तीन ग्राम जितना डोज पेशेंट हर बारह घंटे पे ये जो है वो रिसीव कर सकता है। पर ध्यान ये रखना है कि काफ़ी हाई डोज में उसको आप यूज़ ना करो, और जब भी आईवी में उसको यूज़ किया जाता है तो प्रॉपर उसका डाइल्यूशन करना जरूरी होता है कि जो अलग अलग आईवी फ्लूइड्स होते हैं उसमें डाइल्यूट करके ही स्लो आईवी ड्रिप से जो है वो पेशेंट को ये लगाई जाती है। अब बात करते हैं ये इंजेक्शन के प्राइस की। तो ये जो 20 एम एल का जो वायल होता है कि जिसके अंदर 1500 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशन रहती है, तो उसकी प्राइस जो है वो रहती है 250 से 300 जितनी अलग अलग रेंज में उसके प्राइस रहती है डिस्काउंट वगैरह के साथ। अब बात करते हैं उसके वर्किंग की कि ये दवा काम कैसे करती है। तो ये क्या करता है, जो बैक्टीरिया होता है उनको किल कर देता है कि जिससे उनकी ग्रोथ जो है वो कम हो जाती है और इस तरह से आपका इन्फेक्शन जो है वो शरीर में कम होने लगता है। तो ये क्या करेगा, बैक्टीरियासीडल उसकी एक्शन रहती है, डायरेक्टली बैक्टीरिया को वो किल कर देता है। तो ये किल करता कैसे है, तो वो उसकी मैकेनिज्म से हमें पता चलेगा। तो ये जो मेडिकेशन है वो सेफालोस्पोरिन क्लास की है, तो उनकी एक कॉमन मैकेनिज्म रहती है कि वो क्या करते हैं, जो बैक्टीरिया के आसपास उनकी एक प्रोटेक्टिव सेल वॉल होती है, वो सेल वॉल का जो सिंथेसिस होता है उसी को इनहिबिट कर देता है, जिससे बैक्टीरिया जो अपने सेल वॉल ना बना पाए और ये जो सेल वॉल होता है उसको ये मेडिकेशन जो है वो डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो सेल वॉल जो होती है वो प्रॉपर प्रोटेक्शन के लिए होती है, पर ये जो सेल वॉल जब डिस्ट्रॉय हो जाती है तो बैक्टीरिया जो है वो आगे जाके सर्वाइव नहीं कर पाता और उनकी डेथ हो जाती है। और जैसे जैसे उनकी संख्या कम हो जाने लगती है हमारे शरीर के अंदर, तो आपका इन्फेक्शन भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा ठीक हो जाता है।
अब बात करते हैं ये दवाई के साइड इफेक्ट्स की, कि सबसे पहले इसके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। अगर मेडिकेशन पेशेंट को सूट नहीं करती तो नोजिया वॉमिटिंग हो सकती है या फिर डायरिया जैसे कॉम्प्लिकेशन उनको हो सकते हैं। दूसरे कुछ साइड इफेक्ट्स हम देखें तो पेट में दर्द और ज़्यादा बढ़ सकता है, सिर दर्द जैसा कुछ लोग फील करते हैं ये मेडिकेशन को लेने के बाद। फिर डिस्पेप्सिया की कंडीशन या फिर जिसको हम इनडाइजेशन कहते हैं कि स्टमक फुल जैसा आप फील करते हैं, पेट में कुछ गड़बड़ जैसा है, ऐसा आपको जो है वो फील होता है इसके साइड इफेक्ट्स के तौर पे। फिर कुछ लोगों को लूज या फिर वाटरी डायरिया हो जाते हैं कि आपका जो स्टूल होता है वो काफ़ी लूज हो जाता है या फिर जो वाटरी हो जाता है, जो एक लूज मोशन की कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि अगर आपको ये मेडिकेशन सूट नहीं करते। फिर आ, कुछ लोगों को स्किन के ऊपर रैशेस बन जाते हैं ये मेडिकेशन को लेने के बाद। तो आपको खास ये ध्यान रखना कि ऐसी कोई भी साइड इफेक्ट होती है तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना चाहिए, वो बंद कर देना चाहिए। आगे बात करते हैं उसके वार्निंग्स के बारे में। तो सबसे पहली वार्निंग ये है कि ये जो मेडिकेशन है वो शेड्यूल एच के अंदर आती है, तो जब भी आप उसको रिटेल में बेचते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही बेचा जाता है और मेडिकल सुपरविजन में ही ये मेडिकेशन को यूज़ करनी चाहिए, कोई भी उसका सेल्फ मेडिकेशन जो है वो ना करके, जिससे आप सेफली ये दवा को यूज़ कर सके। तो पहली वार्निंग यहाँ पे ये रहेगी कि अगर किसी को पेनिसिलिन की एलर्जी या फिर सेफालोस्पोरिन क्लास के एंटीबायोटिक्स की आपको एलर्जी रहती है तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें, because उसके अंदर भी सेफालोस्पोरिन क्लास के एंटीबायोटिक जो वो प्रेजेंट है। उसी तरह से किसी को डायरिया हुआ है, पर जो डायरिया होने का जो रीज़न है वो है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो ऐसी कंडीशन में भी उसको यूज़ ना करें। फिर आपको लीवर डिसीज है या फिर फैटी लीवर का पेशेंट है या फिर लीवर धीरे धीरे ख़राब हो रहा है, तो ऐसे लोग भी ये इंजेक्शन को यूज़ ना करें। फिर जिनको लीवर डिसीज है या फिर जो रीनल जो हम कहते हैं कि जो आपकी किडनीज वगैरह है वो अच्छे से काम नहीं कर रहे या फिर उसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं और किडनीज धीरे धीरे ख़राब होने लगी हैं, तो ऐसे लोग भी ये इंजेक्शन को ना यूज़ करें। फिर जो सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है ये मेडिकेशन को लेने से, तो पास्ट में कोई भी ऐसी हिस्ट्री रही है सीवियर एलर्जिक रिएक्शन की, तो उनको भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी है। फिर अब प्रेगनेंसी कैटेगरी की हम बात करें तो प्रेगनेंसी कैटेगरी बी है, इसके कारण ये मेडिकेशन जो है वो सेफ कही जाती है प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ करने के लिए। अब बात करते हैं उसका कॉन्ट्रा इंडिकेशन के कि कब उसको यूज़ नहीं करनी है। तो अगर किसी को एलर्जी है पेनिसिलिन की या फिर सेफालोस्पोरिन की, तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें, उनके लिए ये कॉन्ट्रा इंडिकेशन रहेगा। सेकंड, आपके शरीर में विटामिन के की कमी है तो भी ये इंजेक्शन को ना लगवाए। और लीवर डिसीज है पेशेंट को, किडनी डिसीज है या फिर अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन, मतलब कि अल्कोहल का पॉइजनिंग या फिर टॉक्सिसिटी हो चुकी है बॉडी के अंदर, तो उसको ठीक करने के लिए इंजेक्शन को कभी भी ना लगाएं। फिर ड्रग ड्रग इंटरेक्शन आप समझ लेते हैं कि कौन से दूसरी दवाइयों के साथ इसको यूज़ नहीं करना है या फिर कौन से दूसरे एंटीबायोटिक के साथ उसको कॉम्बिनेशन में यूज़ नहीं करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखो कि जो अलग अलग वैक्सीन आती है, जैसे कि बीसीजी वैक्सीन है, क्लोरेरा या फिर टाइफॉइड की वैक्सीन के साथ इसको कभी भी कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें। फिर वारफेरिन है, कार्बामेजेपिन है या फिर फ्यूरोसेमाइड है जो डायूरेटिक ड्रग आती है, उसके साथ भी यूज़ ना करें। और जो दूसरी एंटीबायोटिक में हम देखें तो जो जेंटामाइसिन आता है उसके साथ भी आप उसको कभी भी कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें। तो ऐसे ही समझे कि आपको डिटेल में सीखना है, बहुत सारी बीमारियों के बारे में, दवाइयों के बारे में डिटेल में सीखने के लिए आप मेडिसिन कोर्स को जरूर से ज्वाइन करें, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में। तो इसको ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.